आज हम कंप्यूटर के फंक्शन कीज को समझेंगे और इसका यूज कैसे करना है वो भी देखेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं। Keyboard में कुल फंक्शन कीज की संख्या 12 होती है, F1 से लेकर F12 तक। तो बारी बारी से सबका यूज देख लेते हैं। सबसे पहला function key है F1। ये बेसिकली हेल्प सेंटर ओपन करने में यूज होता है। अगर आप अपने Keyboard से F1 को प्रेस कीजिएगा तो हेल्प सेंटर ओपन हो जाएगा, जिसकी मदद से किसी भी ब्राउज़र या फिर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड हेल्प ले सकते हैं। तो सिंपली F1 का यूज हेल्प सेंटर ओपन करने के लिए किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अभी हम क्रोम ब्राउज़र पे हैं। यहाँ पे आके अगर आप F1 को प्रेस कीजिएगा तो देखिए ये हेल्प सेंटर ओपन हो गया है। यहाँ पे आप क्रोम से रिलेटेड कोई भी जानकारी ले सकते हैं। अगला function key है F2। इसका यूज बेसिकली किसी भी फोल्डर या फाइल को रीनेम करने में किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको अपने कंप्यूटर के किसी भी फोल्डर का नाम चेंज करना हो तो इसके लिए आप उस फोल्डर पर राइट क्लिक करते होंगे, उसके बाद शो मोर ऑप्शन पे जाते होंगे, उसके बाद यहाँ रीनेम का ऑप्शन है उस पर क्लिक करते होंगे और यहाँ पे आप अपना फोल्डर का नाम सेव करते होंगे, उसके बाद इंटर प्रेस करते होंगे। यही काम आप F2 की मदद से बड़े सिंपल तरीके से कर सकते हैं। सिंपली आपको जिस फोल्डर का रीनेम करना है उस फोल्डर पे आपको क्लिक करना है, यानी कि उसे सेलेक्ट करना है, उसके बाद F2 पे प्रेस कीजिए, उसके बाद उसका नाम जो भी बदलना है आप दे सकते हैं और उसके बाद इंटर प्रेस कीजिए तो उस फोल्डर का नाम ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा।
तो F2 का यूज बेसिकली रीनेम के लिए किया जाता है।
अगला function key है F3, जो कि बेसिकली आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में एप्लीकेशन को सर्च करने के लिए यूज किया जाता है।
साथ ही साथ अगर आप कोई ब्राउज़र यूज कर रहे हैं और आपको कोई टेक्स्ट या वर्ड फाइंड करना है तो सिंपली आप F3 को प्रेस कीजिए। तो चलिए हम F3 को प्रेस करते हैं तो एक सर्च बॉक्स ओपन हो गया है। आप यहाँ पे जितने भी वर्ड लिखे हुए हैं, अगर आप किसी वर्ड को फाइंड करना चाहते हैं तो आप वो वर्ड यहाँ पे फिल कीजिएगा तो आपको हाईलाइट में आपको दिख जाएगा। जैसे हम चलिए PM search करते हैं तो देखिए यहाँ पे PM highlighted में शो कर रहा है।
इसके बाद अगला function key है F4। अगर आप अपने Keyboard से F4 press करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। तो चलिए हम F4 press करते हैं तो देखिए कुछ भी नहीं हुआ है।
लेकिन अगर आप F4 को Alt के साथ प्रेस करेंगे तो आपने जो भी विंडो ओपन की हुई है वो सिंपली क्लोज हो जाएगी।
जैसे कि हमने मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर को ओपन किया है तो इसे क्लोज करने के लिए सिंपली Alt plus F4 को दबाएंगे तो देखिए ये ऑटोमेटिक क्लोज हो गया।
तो बेसिकली F4 का यूज जो है ऑल्ट के साथ होता है।
और अगर आप डेस्कटॉप पे हैं तो सिंपली Alt plus
F4 को दबाइए तो ये शट डाउन भी हो जाएगा। यहाँ पे ओके है, ओके कीजिए या इंटर पे प्रेस कीजिए तो ये शट डाउन भी हो जाएगा। तो बेसिकली F4 का दो यूज है। Alt plus F4 दबाएंगे, अगर किसी ब्राउजर पे हैं, कोई वर्क कर रहे हैं तो वो कट हो जाएगा।
और दूसरा है कि अगर आप डेस्कटॉप पे हैं तो Alt plus F4 को प्रेस कीजिए तो शट डाउन कर सकते हैं। इसके बाद अगला function key है F5, जो कि रिफ्रेश करने के लिए यूज किया जाता है। अगर आप अपने कंप्यूटर
या फिर लैपटॉप को रिफ्रेश करना चाहते हैं तो सिंपली F5 को प्रेस कीजिए, ऑटोमेटिक ये रिफ्रेश होते रहेगा। और अगर आप किसी ब्राउजर पे हैं और किसी पेज पे हैं तो यहाँ से आप F5 को प्रेस करके उस पेज को रिफ्रेश भी कर सकते हैं।
अगला function key है F6। अगर आप लैपटॉप को यूज कर रहे हैं तो ये आपके वॉल्यूम को डिक्रीज करने के काम आएगा। पर अगर आप कोई भी ब्राउज़र यूज कर रहे हैं, जैसे कि हम क्रोम ब्राउज़र को यूज कर रहे हैं, और अगर आपको URL पे जाना है
तो सिंपली आप F6 को प्रेस कीजिए तो ये ऑटोमेटिक URL पे आ जाएगा। अगला function key है F7। अगर आप अपने डेस्कटॉप पे जाके F7 को प्रेस कीजिएगा तो कुछ भी नहीं होगा, पर अगर आप पावर पॉइंट या MS word पे जाके ग्रामर या फिर स्पेलिंग को चेक करना चाहते हैं तो F7 को प्रेस कीजिए। तो चलिए हम F7 को प्रेस करते हैं तो ये स्पेलिंग और ग्रामर को चेक करके बता देगा। अगला function key है F8। ये बेसिकली सेफ मोड में जाने के लिए यूज किया जाता है। अगर आप अपना लैपटॉप या फिर कंप्यूटर स्टार्ट कर रहे हैं तो आप F8 press करके सेफ मोड में जा सकते हैं। अगला function key है F9। अगर आप अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में F9 press करते हैं तो कुछ भी नहीं होगा। अगला function key है F10। अगर आप अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में F10 press करते हैं तो कुछ भी नहीं होने वाला। अगर आप MS word में जाके Shift plus F10 को दबाएंगे तो एक शॉर्ट मेन्यू ओपन हो जाएगी इस तरह से। जैसे हम Shift plus F10 को दबाएंगे तो ये एक शॉर्ट मेन्यू ओपन हो गई है जिसे आप यूज कर सकते हैं।
अगला function key है F11। ये बेसिकली फुल स्क्रीन मोड में जाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप किसी भी ब्राउज़र पे हो तो press कीजिए, जैसे हम F
F11 F11 press करते हैं तो ये देखिए फुल स्क्रीन मोड में ये चला गया है। और अगर आप फिर इससे बाहर निकलना चाहते हैं तो फिर से आपको F11 press करना है तो ये बाहर आ जाएंगे। तो बेसिकली F11 का यूज फुल स्क्रीन मोड में जाने के लिए किया जाता है।
अगला और लास्ट function key है F12।
इसका बेसिकली MS word में किसी भी फाइल को सेव करने में यूज किया जाता है। जैसे कि अगर हमें ये सेव करना है तो सिंपली आप F12 को प्रेस कीजिए और यहाँ पे आप फाइल का नाम दीजिए, यहाँ पे टाइप दीजिए और यहाँ पे सिंपली सेव पे क्लिक कीजिए तो ये फाइल सेव हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं इसी तरह की नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ।